गोदी मीडिया और I T cell के जरिए कितनी मेहनत हुई कि युवाओं का ध्यान हिंदू मुस्लिम नेशनल सिलेबस से ना हटे, लेकिन लगता है इनका ध्यान हट गया है। Uttarakhand के दो मेडिकल कॉलेज के ये छात्र छब्बीस दिनों से अथक प्रदर्शन कर रहे हैं कि फीस वृद्धि वापस हो। राज्य के नियमानुसार इन छात्रों को सरकारी नौकरी करने के बॉन्ड भरने होते थे, फीस होती थी पचास हजार। छात्रों का कहना है कि बॉन्ड भरने का यह विकल्प हटा दिया गया है ताकि महंगी फीस ली जा सके। अब सभी को फीस के तौर पर हर साल चार लाख फीस देनी होगी। छात्रों का कहना है कि इस तरह पांच साल की फीस अठारह लाख की हो जाएगी। इसमें दो लाख रुपए इंटर्नशिप के भी शामिल हैं। हल्द्वानी और दून मेडिकल कॉलेज में पांच वर्ष के कुल सात सौ छात्र हैं। इस तरह पांच साल में इन सात सौ छात्रों से सरकार एक सौ छब्बीस करोड़ रुपए वसूल लेगी फीस के नाम पर। क्या यह ज्यादा नहीं है? छात्रों का कहना है कि कई राज्यों के सरकारी मेडिकल कॉलेज में फीस बहुत कम है, केवल Uttarakhand में बहुत ज्यादा है। छात्र एक साल की फीस चार लाख दे भी चुके हैं। इनकी मुलाकात मुख्यमंत्री से हो चुकी है और फीस कम करने का आश्वासन मिल चुका है। स्वास्थ्य मंत्री ने भी कैबिनेट में तय होने की बात कही थी, लेकिन अब वह बैठक चौबीस सितंबर को होनी है। छात्र इससे और नाराज हो गए और कैंडल मार्च करने का कार्यक्रम बना लिया। अच्छी बात है कि इन छात्रों को एक बात समझ में आ रही होगी कि सरकारी कॉलेजों का होना, उनका सस्ता होना कितना जरूरी है। लेकिन यही छात्र जब बाहर की दुनिया में जाएंगे तो वकालत करते मिलेंगे कि सरकार को प्राइवेट कॉलेज ज्यादा से ज्यादा खोलने चाहिए। आज प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की फीस लाखों करोड़ रुपए में पहुंच गई है। अभी हमने इन सरकारी कॉलेजों में पढ़ाई के स्तर की बात भी नहीं की है। फाइनल ईयर के मेडिकल छात्रों को पी जी के लिए भी कोचिंग करनी पड़ती है। मेडिकल में जाने के लिए कोचिंग, मेडिकल की ऊंची पढ़ाई के लिए कोचिंग। क्या यह अच्छा नहीं हो कि कोचिंग क्लास को ही मेडिकल कॉलेज बना दिया जाए? एनीवे, जोक्स अपार्ट,
हमारी सरकार से यही मांग है कि जो पूरे देश में एक एग्जाम हो रहा है, जैसे नीट का एग्जाम देकर बच्चा मेडिकल कॉलेज में आता है, तो जैसे और राज्यों में जो फीस ली जा रही है उसी हिसाब से हमारे यहाँ भी फीस ली जाए। और देखा जा रहा है कि सरकार चार लाख रुपए प्रतिवर्ष फीस ले रही है, जो कि अन्य राज्यों से बहुत ज़्यादा है। जे और जो बच्चा होता है नीट के एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए तीन चार ड्रॉप लेता है, उसमें भी उसका काफ़ी खर्चा होता है और फिर बाद में इधर आता है, जब फीस के बारे में पता चलता है तो काफ़ी निराशा की बात होती है उसके लिए। अगर आ, सरकार ने ऑल इंडिया के लिए, मतलब पूरे देश के लिए अगर एक ही तरीके का पेपर बनाया है नीट, तो उसके हिसाब से भी फीस वैसी होनी चाहिए।
Uttarakhand में चुनाव होने हैं तो हो सकता है कि फीस कुछ कम हो जाए। अगर सरकार को फीस बढ़ानी होगी तो चुनाव के बाद कई मौके मिल जाएंगे।